दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Google pay account बना सकते हैं 2021 में। जी हाँ दोस्तों, Google pay account बनाना इसलिए भी और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि दोस्तों आप जो कुछ भी चीज़ परचेज़ करते होंगे तो परचेज़ करने के साथ दोस्तों आप पेमेंट तो करते होंगे, जी हाँ, लेकिन अगर आप google pay के थ्रू पेमेंट करेंगे कहीं भी तो आपको बहुत सारे कैशबैक्स भी देखने को मिलेंगे और बहुत सारे साथ ही आपको जो है ऑफर्स भी देखने को मिलेंगे। जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन में बहुत सारे ऐसे ऑफर्स भी चलते हैं जिसकी मदद से अगर आप google pay के थ्रू उसमें जो है पेमेंट करते हैं तो आपको कैशबैक भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको जो है google pay account बनाना है तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। दोस्तों 2020 का जो एप्लीकेशन था google pay का या फिर उससे पहले का, उसमें से बहुत सारे जो है ऐसे न्यू न्यू सेटिंग्स अभी 2021 में उसमें डाले गए हैं जिनके बारे में शायद से आपको नहीं पता होगा, तो मैं आपको हर एक सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहिए, बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ पे क्लिक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साइड में आपको नोटिफिकेशन बेल दिखेगी, इस पर क्लिक करके यहाँ पे ऑल सेट कर लीजिएगा। और दोस्तों साइड में आपको एक लाइक का बटन दिखता है, इस पर क्लिक करके वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा और बीचों बीच शेयर का बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास दोस्तों और जिनके पास google pay account नहीं है या फिर जो जो है ऑनलाइन पेमेंट्स करते हैं उनके पास इस वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा। और आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे जो है दोस्तों comment भी कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, आप जब google pay account बनाएंगे तो आपको उसके पहले google pay application को इंस्टॉल करना पड़ेगा और अगर आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से जाके इसको इंस्टॉल करते हैं तो आपको कोई भी फायदा देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा google pay account का, वो प्ले स्टोर का ही लिंक होगा, लेकिन अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों आपको इक्कीस रुपये का यहाँ से बोनस मिलेगा। जब भी आप फर्स्ट टाइम साइनअप करेंगे जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक से, तो आपको इक्कीस रुपये का साइनअप बोनस मिलेगा। तो जरूर से दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक से ही आप इस जो है एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो है आप 2021 में google pay account बना सकते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको Google Pay application को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको आपका मोबाइल नंबर डालने को आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको वही नंबर को डालना है जो आपके जो है बैंक अकाउंट से लिंक होगा। तो यहाँ से मैंने एक अपना जो है नंबर सेलेक्ट किया, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पे आपका ईमेल आईडी दिख जाएगा, यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। उसको आपको नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई होगा, ओटीपी जाएगा और ओटीपी जाने के बाद जैसे मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो चुका है। अब यहाँ पे आप कौन सा पासवर्ड लगाना चाहें तो यहाँ पे मैं यूज़ स्क्रीन लॉक को ही यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू पे मैं सिंपल सा क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने फिंगर स्कैन किया। अब दोस्तों मैं यहाँ पे google pay के जो अकाउंट में यहाँ पे मैं साइन अप हो चुका हूँ। अब सबसे पहले तो आपको यहाँ पे आपका जो अकाउंट है उसको लिंक करना पड़ेगा। जी हाँ, यानी कि आपका बैंक अकाउंट इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आपको नीचे करना है। नीचे करने के बाद व्यू बैलेंस, यहाँ पे व्यू अकाउंट बैलेंस पे सिंपल सा क्लिक करना है।
अब जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो आपको सिंपल सा इस ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा कि आपका जो है मोबाइल नंबर है वो बैंक अकाउंट से लिंक होना चाहिए। अब यहाँ पे जितने सारे पॉपुलर बैंक हैं वो सभी बैंक आ चुके हैं। अब यहाँ पे ऊपर में आपको सर्च बार भी दिखता है, आप यहाँ पे अपना बैंक सर्च कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ पे पेटीएम पेमेंट्स बैंक को लिंक करूँगा, तो यहाँ पे मैंने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को सर्च कर लिया। अब आपको सिंपल सा उसको सिलेक्ट करना है। जी हाँ, तो यहाँ से दोस्तों मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपका मोबाइल नंबर दिख रहा होगा और यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो सिम वन में है या सिम टू में है, आपको सेलेक्ट करना है। और ध्यान रखिएगा, मैंने आपको फिर से आपको बोल रहा हूँ कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपके बैंक अकाउंट से लिंक होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं मेरा सिम वन में लगा हुआ है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं सिम वन सिंपल सा सिलेक्ट करता हूँ और कंटिन्यू पे सिंपल से क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखते हैं यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है और मेरा जो अकाउंट है यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो चुका है। अब सिंपल से आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कीजिएगा वो आपको इस तरह से यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मेरा पेटीएम पेमेंट्स बैंक दिखना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे ऐड यहाँ पे बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे कुछ सेकंड तक आपको इस तरह से वेट करना है। यहाँ पे आपका इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको फिर से व्यू बैलेंस यहाँ पे अकाउंट बैलेंस पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर पे फिर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको ऊपर में डालना है और नीचे आपको एक अपना यूपीआई पिन सेट करना है। जी हाँ, इससे दोस्तों जब आप इस यहाँ पे पिन जो सेट करेंगे, आप किसी को भी जब पेमेंट करेंगे तो उस टाइम पे वो जो आपको पिन यहाँ पे जरूरत पड़ेगी। उसके बाद जैसे आप उसको डालेंगे यहाँ पे आपका जो अकाउंट बैलेंस है वो दिखना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आप पिन जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद आप बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आप अपना कार्ड को भी लिंक कर सकते हैं। कार्ड लिंक करने के लिए आपको कॉर्नर पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे पे बिजनेसेस पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है। आप जैसे दोस्तों पे बिजनेसेस पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको प्रोसीड करना है। देखते हैं यहाँ पे प्रोसीड आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपको जो है यहाँ पे आपका कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि आप मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखते हैं कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन आ चुका है। आपको कार्ड नंबर डालना है, सेव करना है, आपका यहाँ पे सीवीवी नंबर डालना है और एक्सपायरी डेट एंड मंथ डालना है दोस्तों। यहाँ पे आपका जो कार्ड है वो लिंक हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो है कार्ड लिंक कर लिया, मैं अपना बैंक अकाउंट लिंक कर लिया। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे दोस्तों आप कैसे पेमेंट कर सकते हैं, किसी को कैसे पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज कैसे कर सकते हैं, बिल पेमेंट्स कैसे कर सकते हैं, वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे कोई भी पेमेंट करने के लिए आपको नीचे न्यू पेमेंट पे सिंपल से क्लिक करना पड़ेगा। अब जैसे न्यू पेमेंट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे दोस्तों आप क्या चीज़ करना चाहते हैं, जैसे कि मोबाइल रिचार्ज, बिल पेमेंट्स, यहाँ से मोबाइल नंबर में आप पैसा ट्रांसफर करना चाहें तो उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जिसके पास भी ट्रांसफर करना है उसका मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको कितना पैसा इसके पास यहाँ पे ट्रांसफर करना, पे पे क्लिक करके आपको जितना भी रुपया ट्रांसफर करना है उतना सिंपल से आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे कि अगर मुझे ट्वेंटी रुपीज़ यहाँ पे ट्रांसफर करना है तो मैंने ट्वेंटी रुपीज़ डाल दिया। अब नीचे आपको यहाँ पे एक एरो के निशान दिखेगा, आपको एरो के निशान पे क्लिक करेंगे, आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको अकाउंट दिख जाएगा। अकाउंट के नीचे देखते पे ट्वेंटी रुपीज़ लिखा हुआ है। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपको जो वहाँ से आपने यूपीआई पिन सेट किया हुआ था उस यूपीआई पिन को आपको डालना है और यहाँ पे इस तरह से आपका जो पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा।
दोस्तों इस तरह से यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, आप इस तरह से पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अगर आपको कुछ ऑफर्स देखने को मिलेंगे ऊपर में फ्लिपकार्ट, जैसे कि मैंने आपको बताया था इंट्रो में कि आपको बहुत सारे ऑफर्स भी देखने को मिल जाते हैं। और मैंने आपको बोला था कि अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से यहाँ पे डाउनलोड करते हैं तो आपको इक्कीस रुपया यहाँ पे बोनस मिलेगा, जैसे कि आप वो भी यहाँ पे पढ़ सकते हैं इक्कीस रुपया। तो इस तरह से दोस्तों आप बहुत ही आसान से यहाँ पे google pay का अकाउंट बना सकते हैं और मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको अपना ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं, आपको नीचे करना है और शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। आप जैसे उस पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है आपका सभी यहाँ पे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने किसको यहाँ पे पेमेंट किया था, मेरे पास किस किस से पेमेंट आया हुआ था, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से बहुत ही आसानी से आप google pay में अपना अकाउंट बना सकते हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और आपको बहुत सारे कैशबैक भी देखने को मिलेंगे और आपको बहुत सारे जो है यहाँ पे ऑफर्स भी देखने को मिलेंगे। तो आप बहुत ही आसानी से अपना जो है यहाँ पे google pay account बना सकते हैं। और दोस्तों आप जरूर से डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ही आप google pay एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा, आपको इक्कीस रुपये का बोनस यहाँ पे मिलेगी। और दोस्तों आपको कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे वो भी comment कर दीजिएगा कि आपको कौन से पॉइंट में प्रॉब्लम आ रही है, उस पॉइंट को आपको यहाँ पे दोस्तों आपको डिस्क्राइब करना है और उस प्रॉब्लम को लिख देना है। मैं दोस्तों उसका आपको सोल्यूशन बताऊंगा और हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई दूंगा, तो जरूर से आप comment कीजिएगा।
तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे जो है आप 2021 में google pay account बना सकते हैं और कहीं भी आप google pay के थ्रू उसके पेमेंट कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आप मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, यानी कि जितने सारे ऑनलाइन जो है ट्रांजैक्शन होते हैं आप सब कुछ जो है google pay के थ्रू कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो को दोस्तों अपने फ्रेंड्स के पास जरूर से शेयर कर दीजिएगा। ऐसे दोस्तों अमेजिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर से प्रेस कर लेना है। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक से ही आप google pay एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। तो दोस्तों चलिए मैं मिलता हूँ इसको भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।